दोस्तों, दो चार दिन पहले नरेंद्र मोदी एक समुद्र किनारे, जो कि बहुत ही सुंदर नज़ारा लग रहा था, वहाँ पर बैठ करके और ये चीज़ लिखे ना कि ये जो जगह है, जो नज़ारा है ना, वो लंदन तथा ब्रिटेन, सिंगापुर से बहुत ही सुंदर है और उसे कहीं सुंदर ये दृश्य है। और ऐसा नरेंद्र मोदी ने इसलिए किया क्योंकि नरेंद्र मोदी को तरस आ रही थी कि मालदीव एक गरीब देश है, जहाँ पर कि पर्यटक का बहुत सारा साधन है, पर्यटक का जगह है, लेकिन गरीब देश है, तो क्यों ना हम जा करके वहाँ पर बढ़ावा दें। और आपने देखा वीडियो के ज़रिए आप देखे होंगे किस तरह से नरेंद्र मोदी मालदीव में जा करके बीच में आराम से वहाँ पर तैराकी भी किए, आराम से वहाँ आनंद लिए, तैरे भी और अलग-अलग प्रकार से वहाँ पर, यानी कि नरेंद्र मोदी का यही मकसद था कि हम किसी तरह से मालदीव को दुनिया के सामने दिखाएँ और मालदीव में जो टूरिज्म है उसको बढ़ावा देने के लिए उन्होंने ऐसा किया। लेकिन आप जानते हैं ना कि हर देश में कुछ विरोधी पार्टियाँ होती है, हर देश में ऐसे लोग होते हैं जिन लोगों को मोदी से नफरत रहती है, जिन लोगों को मोदी से फटती है। तो वैसे ही मालदीव में तीन ऐसे थे, दो तीन औरतें थी, एक जेंट्स था जो कि राजनीतिक पार्टी से जुड़े हुए थे, मंत्री भी थे। तो उन लोगों के वही मुसलमानी कीड़ा उनके दिमाग में खुप रहा था और उन लोगों को मोदी से शायद बहुत ही नफरत था। तो उन लोगों के दिमाग में बहुत ही घटिया विचार आया और वे लोग कुछ अलग तरीके से कमेंट कर दिए मोदी पर। तो कमेंट करना था कि देश के, देश का हो, चाहे मालदीव के लोग हों, चाहे भारत के लोग हों, जितने भी मोदी को चाहने वाले थे ना, वो लोग सारे के सारे लोग बाइकाट मालदीव, बाइकाट मालदीव और नरेंद्र मोदी के समर्थन में सारे को उतर गए। और जैसे ही बाइकआउट मालदीव हुआ, वहाँ के बहुत सारे होटलों की बुकिंग कैंसिल हो गई, बहुत सारे भारतीय जो वहाँ पर घूमने जाने वाले थे उन लोगों का जाना कैंसिल कर दिया, उन्होंने खुद से जाना कैंसिल कर दिया कि हम ऐसे देश में नहीं जाएंगे जहाँ पर हमारे प्रधानमंत्री का इज्जत नहीं होता है। और ऐसा होने के साथ ही सरकार की नज़र पड़ी कि ये लोग जो हमारे देश के मंत्री हैं उन लोगों की क्या करतूत हुई और क्या किए हैं। तो ऐसा सुनने के बाद ही खैर वहाँ की जो सरकार थी वो तीनों मंत्रियों को तो खैर बर्खास्त कर ही दी है, लेकिन सबसे बड़ा वहाँ के टूरिज्म पर लगी ना, करोड़ों रुपए का नुकसान हुआ उन लोगों को, क्योंकि भारतीय बहुत सारे टूरी-, टूरिस्ट थे जो कि वहाँ पर जाने वाले थे, बहुत सारे होटल बुक थे पहले से, उसे कैंसिल कर दिया गया, बहुत सारे फ्लाइट नहीं वहाँ पर गई क्योंकि सवारी ही नहीं थे। तो ऐसा तो सिचुएशन हो रहा है। और जानते हैं ना कि मुसलमानी कीड़ा जिन लोगों के दिमाग में घुस गई है ना, वो लोग ऐसा करते ही हैं और उन लोगों को मोदी से बहुत ही सख्त नफरत रहती है।